नमस्कार, स्वागत है आपका। आज आईएएस 2022 इस साल की जो मुख्य परीक्षा हुई है उसमें जनरल स्टडीज के पेपर टू और उसमें पॉलिटी खंड के प्रश्नों को मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं, मुख्य परीक्षा के प्रश्नों को। तो आइए प्रश्नों और उत्तरों की इस यात्रा पर चलते हैं। एक एक करके सवाल होंगे और फिर उसके उत्तर को हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। पॉलिटी खंड में जो सबसे पहला सवाल पूछा गया है वो पहला ही सवाल क्वेश्चन पेपर का है। भारत में आधुनिक कानून की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पर्यावरणीय समस्याओं का संविधानीकरण है। सुसंगत वाद विधियों की सहायता से इस कथन की विवेचना कीजिए। और ये लिखना हमें 150 वर्ड्स में, बहुत छोटा उत्तर लिखना है। The most significant achievement of modern law in India is the constitutionalization of environmental problems by the Supreme Court. Discuss this statement with the help of relevant case laws. इसका मतलब यदि इस प्रश्न के सार में जाएं हम लोग तो सर्वोच्च न्यायालय की भूमिका, और सर्वोच्च न्यायालय की भूमिका पूछी जा रही है पर्यावरणीय समस्याओं के संदर्भ में, और हमें बताना यह है कि पर्यावरणीय समस्याओं का संविधानीकरण किया है, कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन किया है, और उत्तर प्रस्तुत करना है केस लॉज, वाद विधि। वाद विधि या केस लॉज का मतलब सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय दिए उन निर्णयों को कोट करते हुए हमें उत्तर देना है। इसका मतलब प्रश्न यह जानने की अपेक्षा करता है, उत्तर में यह होने की अपेक्षा करता है कि सर्वोच्च न्यायालय ने पर्यावरण की समस्या से निपटने के लिए कुछ कदम उठाए हैं जिससे पर्यावरण की समस्या को एक संवैधानिक मान्यता मिल चुकी है, वो सरकारों के लिए बाध्यकारी हो रहा है उसे हल करना, और उससे संबंधित मुख्य सुप्रीम कोर्ट के निर्णय या केस लॉज की सहायता से इसे बताना है। यदि हम सुप्रीम कोर्ट की भूमिका की बात करें तो तमाम भूमिकाएं निभाता है, लेकिन हाल के कुछ दशकों में, वर्षों नहीं मैं दशकों की बात कर रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट ने संविधान में जो प्रदत्त उनकी भूमिका थी उससे कुछ अलग भूमिकाएं भी अपनाई हैं, जिसमें एक पर्यावरण है, और पर्यावरण के संरक्षण में सुप्रीम कोर्ट की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। और केसेस बहुत सारे हैं, तो सारे केस 150 शब्दों में लिखना संभव नहीं है, तो हमें जो सबसे महत्वपूर्ण केसेस हैं और सबसे महत्वपूर्ण जो डॉक्ट्रिन्स हैं उससे रिलेटेड और सबसे महत्वपूर्ण जो उसके परिणाम हैं उसको लिखना पड़ेगा। तो देखो कैसे इन प्रश्नों को हम, इस प्रश्न को हम हल कर सकते हैं।
सबसे पहले इंट्रोडक्टरी हिस्से में हम बता सकते हैं कि भारत के संविधान में पर्यावरण से संबंधित दिशा निर्देशों की यदि हम बात करें तो पर्यावरण से संबंधित दिशा निर्देश पाया जाता है भाग चार, और भाग चार में पाए जाते हैं राज्य के नीति निदेशक तत्व, directive principles of state policy, और डीपीएसपी के तहत आर्टिकल 48 ए, 48 ए, और इसमें संविधान राज्य को यह निर्देश देता है, राज्य का मतलब शासनकर्ताओं को, कि राज्य को निर्देश देता है कि राज्य पर्यावरण की रक्षा करेगा। और दूसरा रेफरेंस संविधान में पाया जाता है आर्टिकल 51 ए क्लॉज जी में पर्यावरण को लेकर, जहां मूल कर्तव्य हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, और उसके तहत एक कर्तव्य बताया गया है कि प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है। तो 48 ए में राज्य के लिए है और यहां नागरिक के लिए है। प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है कि वह पर्यावरण के संरक्षण, वन्य जीवों आदि के संरक्षण में भूमिका निभाएगा। अच्छा, यह भी बहुत रोचक बात है कि ये जो 48 है ये भी हमारे मूल संविधान में नहीं था और 42वें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। और ये जो 51 ए, पूरा का पूरा 51 ए भाग चार ए पूरा का पूरा मौलिक कर्तव्य, ये भी 1976 में जोड़ा गया। कहने का मतलब मूल संविधान में पर्यावरण संबंधी कोई विशिष्ट निर्देश नहीं है, नहीं था। कारण स्पष्ट था कि समस्या नहीं थी, लेकिन अब है तो संविधान में, तो थोड़ा सा रेफर कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में एक आध पंक्तियों में कि हमारे मूल संविधान में पर्यावरण संबंधी निर्देश नहीं थे, लेकिन बयालीसवें संशोधन के द्वारा निदेशक तत्व में 48 ए और मौलिक कर्तव्य में 51 ए क्लॉज जी में पर्यावरण की रक्षा का निर्देश राज्य के लिए निदेशक में है और नागरिक के लिए मौलिक कर्तव्य में है। फिर दिखाएंगे कि सर्वोच्च न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने पर्यावरण के संरक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है अपने निर्णयों के द्वारा, जिसके कारण पर्यावरण की समस्या का भारत में कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन हुआ है, संवैधानिकरण हुआ है। इसका मतलब इसको संवैधानिक मान्यता मिली है, बाध्यकारी हुआ है सरकारों के लिए। केस लॉज की यदि बात करें तो शुरुआत हम कर सकते हैं सबसे पहले मेनका गांधी केस से।
मेनका गांधी केस। अब देखो, मेनका गांधी केस प्रत्यक्षतः पर्यावरण से रिलेटेड केस नहीं है, लेकिन बाद में जो भी महत्वपूर्ण केसेस पर्यावरण को लेकर हुए उस सब के केंद्र में मेनका गांधी केस है। तो मेनका गांधी केस प्रत्यक्षतः पर्यावरण से रिलेटेड नहीं है, उससे संबंधित नहीं है, बट इसके आधार पर ही बाद के मुकदमे हुए, केस लॉन्च हुए। तो ये जड़ है, इसको रेफर करना जरूरी है। मेनका गांधी केस में आर्टिकल 21 की व्याख्या हुई। आर्टिकल 21 या जिसे हम कहते हैं जीवन का अधिकार, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, right to life. Maneka Gandhi case में यह मुद्दा उठाया गया कि जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 आर्टिकल 21 के तहत एक मौलिक अधिकार है। जीवन का अधिकार यदि मौलिक अधिकार है तो जीवन का अर्थ क्या है? भारत में जीवन के अर्थ को लेकर दो प्रकार की व्याख्याएं शामिल आई, सामने आई। कुछ लोगों ने जीवन का सीमित अर्थ लिया। सीमित का मतलब जीवन को जीव वैज्ञानिक नजरिए से, मेडिकल या बायोलॉजिकल तरीके से देखा गया और जीवन का अर्थ माना गया केवल जीवित रहना। Right to life means right to live, ये पहला मत आया। और दूसरा मत आया न्यायपालिका में, जो जीवन को व्यापक रूप में देखता है और व्यापक रूप में जीवन का दार्शनिक अर्थ ग्रहण किया गया, फिलोसॉफिकल मीनिंग, जीवन का दार्शनिक अर्थ ग्रहण किया गया। और अब माना गया कि जीवन का अर्थ केवल जीवित रहना नहीं है, बल्कि मानवीय गरिमा के साथ जीवन जीना है, मानवीय गरिमा के साथ जीवन जीना है। और मानवीय गरिमा के साथ जीवन जीना है, इसका मतलब मानवीय गरिमा से पूर्ण जीवन जीने के लिए जो भी अधिकार जरूरी हैं वे सभी अनुच्छेद 21 के तहत जीवन के अधिकार में शामिल माने गए। और यहीं पर देखो ये व्यापकता आ गई। जब हमारी न्यायपालिका में यह मुद्दा आया तो ए के गोपालन केस में सीमित व्याख्या ली गई, लेकिन जिस केस की हम बात कर रहे हैं जो बाद में पर्यावरण से संबंधित केसों का भी आधार बना, मेनका गांधी केस।
मेनका गांधी केस में जीवन को बहुत व्यापक रूप में स्वीकार किया गया और यह माना गया कि जीवन का अर्थ केवल जीवित रहना नहीं, बल्कि जीवन का अर्थ मानवीय गरिमा के साथ जीना। मानवीय गरिमा का मतलब है कि भोजन, वस्त्र, आवास, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, जितनी चीजें मानवीय गरिमा के लिए जरूरी हैं वे सब जीवन के अधिकार के तहत मौलिक अधिकार हो सकती है। और इसी संदर्भ में मेनका गांधी केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह घोषित किया कि जीवन का अधिकार एक समेकित अधिकार है, composite right. Maneka Gandhi case में जीवन के अधिकार की व्यापक व्याख्या की गई और घोषित किया गया कि जीवन का अधिकार एक समेकित अधिकार है। समेकित का मतलब यह दिखता एक अधिकार है लेकिन अनेक अधिकारों का समूह है। तो अब देखो सारे मामले के बेस में क्या है, मेनका गांधी केस। और मेनका गांधी केस ने जीवन के अधिकार को गरिमापूर्ण जीवन के संदर्भ में परिभाषित किया। यह बाद में न केवल पर्यावरण बल्कि अन्य सामाजिक आर्थिक लोकोपया-, लोकोपकारी निर्णयों के लिए भी एक आधार निर्णय बना। पहला केस लॉ यह है जिसने जीवन के अधिकार की व्यापक व्याख्या की। अब इसके आधार पर आगे बहुत सारे मुकदमे हुए, तो यहां हम लोग केवल पर्यावरण के संदर्भ में उनकी बात करेंगे। पर्यावरण के संदर्भ में बात करें तो एमसी मेहता केस में दूसरा केस लॉ कौन सा आता है, MC Mehta case. MC Mehta से संबंधित कई केसेस हैं पर्यावरण को लेकर। एमसी मेहता ने पर्यावरण को लेकर कई मुकदमे किए। एमसी मेहता केस 2002 में सुप्रीम कोर्ट ने स्वच्छ पर्यावरण, राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट, और इसको आर्टिकल 21 और आर्टिकल 21 में जीवन का अधिकार, जीवन के अधिकार के अंतर्गत मौलिक अधिकार घोषित कर दिया। इसका मतलब संविधानीकरण हुआ, कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन हुआ। तो मेनका गांधी में कह रहा है कि गरिमापूर्ण जीवन के लिए जो भी जरूरी है वो मौलिक अधिकार है, और उसकी व्याख्या देते हुए एमसी मेहता केस में कहा गया कि स्वच्छ पर्यावरण गरिमापूर्ण जीवन के लिए जरूरी है और यह मौलिक अधिकार है। इस प्रकार न्यायालय ने पर्यावरण के क्षेत्र में एक कदम बढ़ाया। इसके बाद मेनका गांधी केस को आधार बनाकर कई निर्णय दिए गए जो पर्यावरण से संबंधित है और जिसमें कुछ सिद्धांत भी प्रतिपादित किए गए। जैसे अगर हम कुछ सिद्धांतों की बात करें तो पहला सिद्धांत है प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल।
Precautionary principle, precautionary principle. Vellore citizen forum case, Vellore citizen forum case. Precautionary principle का सिद्धांत भी पर्यावरण से संबंधित है, आधार इसका भी 21 है। वेलोर सिटीजन फोरम केस या प्रिकॉशन, जिसमें प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल का सिद्धांत दिया गया, और ये जो प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल का सिद्धांत है ये पर्यावरण के संबंध में उसी सिद्धांत को लागू करता है जिसे हम कहते हैं prevention is better than cure. इसका मतलब हमेशा सावधानी या उपचार, उपचार की तुलना में हमें उसके कारण को एलिमिनेट करना है। इसका मतलब बाद में पर्यावरण का उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों, संस्थाओं, कंपनियों को दंड देने की बजाय प्रारंभिक दौर में ही ऐसे व्यक्तियों, संस्थाओं के कार्यों को रोक दिया जाएगा। इसके कारण भी भारत में पर्यावरण की समस्या से निपटने में सहायता मिलती है। तो एक केस लॉ के संदर्भ में प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल को भी रख सकते हैं। इसी प्रकार एक दूसरा सिद्धांत पर्यावरण के संबंध में है polluter pay principle. Polluter pay principle. Indian Council for Environmental Acts, इससे संबंधित मुद्दे में पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल का सिद्धांत दिया गया। इसका संबंध भी किससे है? पर्यावरण से। पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल कहता है कि अगर कोई व्यक्ति, कंपनी, संस्था और ये पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है तो उसकी ये जिम्मेदारी तो होगी ही कि वह उसके लिए मुआवजा या हर्जाना दे, लेकिन उसके साथ-साथ जितना पर्यावरण नष्ट हुआ है, जिस स्तर तक पर्यावरण नष्ट हुआ है, उसको फिर से उसकी मूल स्थिति, ओरिजिनल पोजीशन में बहाल करने से संबंधित सारे खर्च और सारे उपचार का वहन करेगा। इसका मतलब मान लो कि मिथाइल आइसोसाइनेट गैस दुर्घटना हुई तो जिन लोगों का लॉस हुआ, जिन लोगों का नुकसान हुआ, उन्हें तो मुआवजा देगा ही। पर्यावरण फिर से अपनी पुरानी स्थिति में आ जाए उस गैस दुर्घटना से पहले, इसका सारा खर्च भी कौन वहन करेगा? पॉल्यूटर। तो पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल, इसके कारण भी पर्यावरण से संबंधित समस्याओं का संविधानीकरण हुआ, उससे निपटने में शुरुआत मिली। इसी तरह public trust doctrine, public trust doctrine, और ये भी एमसी मेहता वर्सेस कमलनाथ का एक केस हुआ था। तो MC Mehta case, MC Mehta versus Kamalnath, public trust doctrine. Public trust doctrine ये कहता है कि हमारी कुछ साझी विरासत है, साझी प्राकृतिक विरासत है, जैसे जल, समुद्र, जंगल, वन, पहाड़, और ये किसी एक व्यक्ति का नहीं है और ये समाज के समग्र स्वास्थ्य के लिए जरूरी है और इसीलिए इसका निजीकरण नहीं किया जा सकता, किसी एक व्यक्ति या संस्था को निजी दोहन के लिए नहीं दिया जा सकता। ऑफ कोर्स ये सिद्धांत भी आएंगे। तो अब हम अगर अपने उत्तर को लिखेंगे तो पहले हिस्से में थोड़ी संवैधानिक स्थिति बताएंगे, फिर हम केस लॉज की बात करेंगे, M Maneka Gandhi case, MC Mehta case, और फिर कुछ प्रिंसिपल्स की बात करेंगे। अगर और भी थोड़ी बहुत लिखने की गुंजाइश है, शब्द सीमा का हमेशा ध्यान रखना है, तो अगर इसके बाद भी कुछ लिखने की गुंजाइश है तो हम थोड़ी सी जनहित याचिका की प्रणाली पर भी प्रकाश डालेंगे, Public interest litigation. PN Bhagwati के कार्यकाल में जनहित याचिका की प्रणाली को सुप्रीम कोर्ट ने मान्यता दी। जनहित याचिका का मतलब है कि ऐसी याचिका जिसके द्वारा जनहित के विषय को न्यायालय में वैसा व्यक्ति या संस्था भी उठा सकते हैं जिनका उस मामले से प्रत्यक्ष संबंध ना रहा हो। और कहा जाता है कि जनहित याचिका या पीआईएल की प्रणाली ने लोकस स्टैंडी के सिद्धांत को कमजोर कर दिया। लोकस स्टैंडी का मतलब है लोकस मस्ट स्टैंड, अर्थात केवल पीड़ित को न्याय पाने का अधिकार है। तो परंपरागत सिद्धांत न्यायपालिका का था लोकस स्टैंडी। लोकस स्टैंडी अभी भी है, पीड़ित व्यक्ति जा सकता है न्यायालय, लेकिन जनहित याचिका ने लोकस स्टैंडी को कुछ मामलों में कमजोर कर दिया और लोकस स्टैंडी को जनहित के मामलों में शिथिल कर दिया। इसका मतलब यदि जनहित का मामला है, पर्यावरण का मुद्दा है, पराली जल रही है, दिल्ली में पॉल्यूशन बढ़ रहा है, तो ऐसी स्थिति में जो व्यक्ति उससे प्रत्यक्ष संबंधित नहीं है वह व्यक्ति भी न्यायालय में मुकदमा कर सकता है। जनहित के विषय को न्यायालय में ऐसा व्यक्ति या संस्था भी उठा सकते हैं जिसका उससे संबंध प्रत्यक्षता नहीं है। इसके कारण भी हम दिखाएंगे कि पर्यावरण से संबंधित मुद्दों को न्यायालय में उठाने में सहायता मिली। तो ये सारे आयाम दिखाते हुए हम दिखाएंगे कि यह सत्य है, इस कथन को सही करना, यह सत्य है कि सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णयों के द्वारा पर्यावरण से संबंधित समस्याओं का संवैधानिकरण किया है और इतने सारे केस लॉज को हम एक्सप्लेन करें तो अच्छा रहेगा। तो इस तरह हमने देखा पहले प्रश्न का जवाब। अब आते हैं दूसरे प्रश्न पर।
भारत के संपूर्ण क्षेत्र में निवास करने और विचरण करने का अधिकार स्वतंत्र रूप से सभी भारतीय नागरिकों को उपलब्ध है, किंतु ये अधिकार असीम नहीं है। टिप्पणी कीजिए, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है। अंग्रेजी में देखो, right of movement and residence throughout the territory of India are freely available to the citizens, to the Indian citizens, but these rights are not absolute. Comment. इसका मतलब प्रश्न कहता है कि भारत के क्षेत्र में कहीं भी निवास करने और विचरण करने, आवागमन, ये सभी भारतीय नागरिकों को है, लेकिन इस पर सीमाएं हैं और हमें उसके बारे में बताना है। ऑफ कोर्स 150 वर्ड्स का क्वेश्चन है। यह प्रश्न आर्टिकल 19 से है, अनुच्छेद 19, आर्टिकल 19 से। इस प्रश्न की भूमिका हम में हम बता सकते हैं कि आर्टिकल 19 में छह प्रकार की स्वतंत्रता है और इन छह प्रकार की स्वतंत्रताओं में 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज डी में भारत में कहीं भी, भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं भी आवागमन की स्वतंत्रता है। जो मूल संविधान का शब्द है वो है भारत के राज्य क्षेत्र में अबाध परिसंचरण की स्वतंत्रता। बट सरल शब्दों में उसी को हम कह सकते हैं कि 19 क्लोज 1 सब क्लोज डी में है कि भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं भी आने और जाने की स्वतंत्रता, और यह प्रत्येक नागरिक को है। और उसके बाद 19 क्लोज 1 सब क्लोज ई में है भारत में कहीं भी निवास करने एवं बस जाने की स्वतंत्रता, कहीं भी निवास करने एवं बस जाने की स्वतंत्रता, right to reside and settle, और यह है फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, और यह freedom to reside and settle. इसी दो पर पीछे का प्रश्न है। प्रश्न यह कहता है कि सभी नागरिकों को यह भी प्राप्त है, यह भी प्राप्त है, लेकिन दोनों में से कोई भी असीमित नहीं है और दोनों पर ही भारत का संविधान सीमाएं लगाता है। तो ऑफ कोर्स प्रश्न के उत्तर में सबसे पहले इसे एक्सप्लेन करना है, इसे एक्सप्लेन करना है और फिर उससे संबंधित सीमाओं का वर्णन करना है और उससे की व्याख्या करनी है। कुछ अगर उससे संबंधित इंपॉर्टेंट केस लॉज है वो बताने। अगर हम 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज डी की बात करें तो इसकी व्याख्या करते हुए हम बताएंगे कि यह अधिकार प्रत्येक नागरिक को भारत में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता देता है। इसका मतलब है कि एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने की स्वतंत्रता भी देता है। इसका यह भी मतलब है कि एक राज्य के भीतर भी कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता देता है।
19 क्लॉज 1 सब क्लॉज डी। और फिर बताएंगे कि भारत में नागरिकों को कहीं भी निवास करने की भी स्वतंत्रता है और बस जाने की भी स्वतंत्रता है। को निवास करना और बस जाना दोनों मिलते जुलते हैं, थोड़ा सा डिफरेंस है। निवास का मतलब है टेम्पररी, अस्थाई, और बस जाना, सेटल का मतलब है स्थायी। और जब हम बस जाने की बात करते हैं तो वहां पर अधिवास या डोमिसाइल का कॉन्सेप्ट आता है। संविधान इस स्तर तक हमें व्यापक अधिकार देता है कि कोई व्यक्ति यदि चार दिनों के लिए शिमला जाना चाहे, मनाली जाना चाहे, कहीं भी जाना चाहे और वहां चार दिन होटल में रहता है, ये उसका निवास है, ये भी उसको स्वतंत्रता है। और अगर उसे वो जगह मान लो बहुत पसंद आ जाती है और वो वहीं पर रहना चाहता है तो वहां जमीन खरीद सकता है, फ्लैट खरीद सकता है और स्थायी तौर पर रह सकता है। कहने का मतलब उसको अपना अधिवास या डोमिसाइल बना सकता है। ये दोनों अधिकार है। ये दोनों अधिकार महाराष्ट्र मुंबई पर भी लागू है। बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है, बट वहां भी लागू है। तो महाराष्ट्र में भी कोई निवास कर सकता है और महाराष्ट्र में भी कोई बस सकता है। पहला हिस्सा उत्तर का यह होगा, जब इसकी व्याख्या हम करेंगे कि आवागमन में क्या क्या शामिल है, स्थायी अस्थायी, ये सब बातें। उसके बाद हम दूसरे हिस्से पर आएंगे कि ये अधिकार असीमित नहीं है, असीमित नहीं है, एब्सोल्यूट नहीं है। 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज डी पर भी सीमा है और 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ई पर भी सीमा है। और इन पर जो सीमा है उसका वर्णन है आर्टिकल 19 क्लॉज 5 में। 19 क्लॉज 5 दो सीमाएं लगाता है, दो सीमाएं लगाता है और दोनों सीमाओं का उल्लेख करना पड़ेगा। तो पहली सीमा लगाता है कि सार्वजनिक हित में या जनता के हित में, सार्वजनिक या जनता के हित में 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज डी पर भी रोक लगाई जा सकती है आवागमन पर, और जनता के हित में, सार्वजनिक हित में 19 clause 1 sub clause E Bharat में कहीं भी निवास करने और बस जाने पर भी सीमा लगाई जा सकती है। तो दोनों पर यह पहली सीमा है। और दूसरी सीमा है अनुसूचित जनजाति का हित, अनुसूचित जनजाति का हित, शेड्यूल्ड ट्राइब का हित, शेड्यूल्ड ट्राइब का हित। इसका मतलब कि हम भारत में कहीं भी आवागमन कर सकते हैं और हम भारत में कहीं भी निवास कर सकते हैं और हम भारत में कहीं भी बस भी सकते हैं, लेकिन अगर इसके कारण जनता का हित प्रभावित होता है, तो राज्य ऐसा करने से नागरिक को रोक सकता है। अब यहां पर सर्वोच्च न्यायालय के कुछ निर्णयों को कोट कर सकते हैं। जैसे न्यायालय ने निर्णय दिया है कि संक्रामक रोग से पीड़ित व्यक्ति, इनके आवागमन को, निवास को, बस जाने को जनहित में रोका जा सकता है। अभी कोविड में हमने देखा क्वारंटीन, क्वारंटीन में एक प्रकार से मेरे आवागमन की स्वतंत्रता को रोका गया। क्वारंटीन में मुझे रोक दिया गया कि आप वहां नहीं जा सकते, निवास को, बस जाने, सबको रोका गया, लेकिन यह सार्वजनिक हित में था। इसका मतलब अधिकार असीमित नहीं है। संक्रामक रोग से पीड़ित व्यक्तियों के आवागमन को, निवास करने को, बस जाने को रोका जा सकता है। न्यायालय ने यह भी इस संदर्भ में निर्णय दिया है कि एड्स पीड़ित व्यक्ति और यदि उनके कारण एड्स जैसी बीमारी के फैलने की आशंका हो, उनके आवागमन, निवास और बस जाने को जनहित में रोका जा सकता है। इसी तरह प्रोस्टिट्यूशन या वेश्यावृत्ति के उद्देश्य से यदि आवागमन या निवास है उसे रोका जा सकता है, तो बताएंगे कि सीमाएं हैं। और इसी प्रकार अनुसूचित जनजाति के हित में भी रोका जा सकता है। उद्देश्य यह है कि जनजाति क्षेत्र में हमें जाने से रोका जा सकता है, वहां जमीन खरीदने से रोका जा सकता है, निवास करने से रोका जा सकता है। कारण बहुत स्पष्ट है कि जनजातियों की अपनी संस्कृति होती है, अपने रहने के तरीके होते हैं, अपने रीति रिवाज होते हैं, बाहरी हस्तक्षेप को वो पसंद नहीं करते। इन चीजों के संदर्भ में बताना है। और उसके बाद अंत में हमें कंक्लूड करना है कि 19 क्लोज 1 सब क्लोज डी और 19 क्लोज 1 सब क्लोज ई आवागमन की स्वतंत्रता, निवास की स्वतंत्रता और बस जाने की स्वतंत्रता देता है, क्योंकि क्षेत्रवाद पर भारत का संविधान रोक लगाना चाहता है, समग्र भारत को एक इकाई के रूप में देखता है, राष्ट्रीय एकीकरण को बढ़ावा देना चाहता है, लेकिन इसका दुरुपयोग ना किया जाए और दुरुपयोग को रोकने के लिए इस पर तर्कसंगत सीमाएं भी लगाता है। तो क्वेश्चन की फॉर्मेटिंग क्या होगी, आंसर की सबसे पहले बताएंगे 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज डी क्या है, सब क्लॉज ई क्या है, दोनों की व्याख्या करेंगे, दोनों पर इन दो सीमाओं का वर्णन करेंगे, कुछ निर्णय बताएंगे और फिर अपना निष्कर्ष देंगे कि उद्देश्य राष्ट्रीय एकीकरण है, लेकिन सीमाएं इसलिए हैं कि इसका दुरुपयोग ना हो। तो 150 वर्ड्स में इतनी बातों को इस प्रश्न में हमें इंक्लूड करना है। तो ये दूसरे प्रश्न का उत्तर था। अब तीसरे सवाल पर आते हैं।
आपकी राय में भारत में शक्ति के विकेंद्रीकरण ने जमीनी स्तर पर शासन परिदृश्य को किस सीमा तक परिवर्तित किया है? To what extent in your opinion has the decentralization of power in India changed the governance landscape at the grassroots? प्रश्न स्पष्ट है कि पंचायती राज, स्थानीय स्वशासन, नगरपालिका मतलब स्थानीय स्वशासन से संबंधित प्रश्न है और मुख्यतः उसके मूल्यांकन से संबंधित प्रश्न है जो 150 शब्दों का है। ध्यान रखना है कि 150 शब्दों का है, तो उसी के अनुरूप बात होनी चाहिए। और साफ-साफ कहा जा रहा है कि शक्ति के विकेंद्रीकरण या स्थानीय स्वशासन ने किस प्रकार जमीनी स्तर पर क्या कार्य किया है, मतलब उसका मूल्यांकन करना है। ऑफ कोर्स ऐसे प्रश्नों में हम सभी जानते हैं कि भूमिका में कुछ फैक्ट्स को हम दे सकते हैं कि आर्टिकल 40 में पंचायतों के सशक्तिकरण का निर्देश है और इसके आधार पर भारत के संविधान में तिहत्तरवां संशोधन किया गया, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट। इसके द्वारा भारत के संविधान में भाग 9 जोड़ा गया और 11वीं अनुसूची जोड़ी गई। भाग 9 में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान हैं और 11वीं अनुसूची में 29 विषय जो पंचायतों को सौंपे जा सकते हैं। और इसी प्रकार अगर हमें स्कोप हो तो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट जिसका संबंध नगर पालिका से है, जो स्थानीय स्वशासन का ही एक दूसरा रूप है, और 74वें संशोधन के द्वारा भाग 9 ए जोड़ा गया, 12वीं अनुसूची जोड़ी गई और उसमें 18 विषय हैं। तो इंट्रो में किसी एक का हमें बता देना। फिर बताएंगे कि वर्तमान में भारत में पंचायती राज या स्थानीय स्वशासन की अनेक विशेषताएं हैं, लेकिन चूंकि प्रश्न विशेषताओं पर नहीं है इसलिए हमें केवल पॉइंट कर देना है कि अनेक विशेषताओं में से त्रिस्तरीय पंचायती राज, ऑफ कोर्स उसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, बट त्रिस्तरीय पंचायती राज, कॉमा प्रत्यक्ष निर्वाचन, इसका मतलब पंचायत में सभी स्तरों पर प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था है। इसी प्रकार कमजोर वर्गों के लिए सीटों का आरक्षण, अनुसूचित जाति, जनजाति और महिला, हम सभी जानते हैं कि इसके लिए पंचायतों में सीटों का अनिवार्य आरक्षण है। इसी प्रकार हम कह सकते हैं नियतकालिक चुनाव, इसका मतलब कि अगर पंचायतों को भंग किया जाता है, स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को भंग किया जाता है, तो 6 माह के भीतर चुनाव करवाने पड़ेंगे। तो केवल संक्षेप में कॉमा दे देकर हम मुख्य विशेषताएं कर सकते हैं, क्योंकि प्रश्न विशेषता पर नहीं है, प्रश्न उसके कार्यकरण पे है। तो ये इंट्रो का हिस्सा हो गया। और उसके बाद सीधे हम आ जाएंगे कि स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं से अपेक्षा की गई थी कि यह भारत में आधारभूत स्तर पर लोकतंत्र का साधन बनेगी, लेकिन अनेक कारणों से ये आधारभूत स्तर पर पूर्णतः सफल नहीं हो पाई। ऑफ कोर्स कुछ कमियों को दिखाएंगे। कुछ कमियां तो ऐसी हैं जो परंपरागत है, जो शुरू से ही चल रही है, जैसे ग्रामीण भारत में अशिक्षा, जातिवाद, गरीबी, आर्थिक विषमता, भ्रष्टाचार, तो एक आयाम इसका होगा। इसके कारण भी स्थानीय स्तर पर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। और इसके अलावा कुछ कमियां हम तिहत्तरवें संशोधन की दिखाएंगे। परंपरागत कमियों के अलावा सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में कुछ कमियां हैं जिसके कारण स्थानीय स्तर पर यह बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पैदा नहीं कर पाई। जैसे तिहत्तरवें संशोधन की कमियों की यदि बात करें तो पंचायतों को काफी हद तक राज्य सरकारों पर निर्भर बना दिया गया है। जैसे कुछ एग्जाम्पल हम देखें, एक राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान तिहत्तरवां संविधान संशोधन करता है। उद्देश्य बहुत बड़ा है कि पंचायत और राज्य सरकार के बीच वित्त के वितरण को तार्किक बनाया जाए, लेकिन राज्य वित्त आयोग से संबंधित जो अनुच्छेद है 243 आई, यह कहता है कि राज्य वित्त आयोग के गठन, उसकी नियुक्ति, उसकी सेवा शर्तें, उसकी पदमुक्ति, उसका वेतन, उससे संबंधित प्रावधान राज्य विधानमंडल तय करेगा। इसका मतलब कि अगर राज्य सरकार अच्छी है तो एक स्वतंत्र और निष्पक्ष वित्त आयोग का गठन होगा, और अगर राज्य सरकार पंचायतों को बहुत महत्व नहीं देना चाहती तो राज्य वित्त आयोग में इस प्रकार के कानून राज्य वित्त आयोग के संबंध में बनाया जाएगा कि राज्य सरकार के ही लोग सारे उसमें चले जाएंगे। तो कुल मिलाकर यह भी एक कमी है। यही बात काफी हद तक राज्य निर्वाचन आयोग के संबंध में है, स्टेट इलेक्शन कमीशन। आर्टिकल 243 के यह कहता है कि पंचायत और नगर पालिका इनके चुनाव करवाने के लिए एक राज्य निर्वाचन आयोग होगा, लेकिन उसमें कितने व्यक्ति होंगे, उसकी नियुक्ति कौन करेगा, उसका वेतन क्या होगा, यह सब कुछ राज्य विधानमंडल पर छोड़ा गया है। हाँ, केवल यह कहा गया है कि उसको हटाने की प्रक्रिया वही होगी जो हाई कोर्ट के जज को हटाने की होती है। पदमुक्ति को छोड़कर शेष बातें राज्य तय करता है। तो यह भी पक्षपात पूर्ण संस्था बन सकती है यदि राज्य विधानमंडल चाहे तो। इसी प्रकार हम दिखाएंगे कि ग्यारहवीं अनुसूची डाली गई है।
और ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय है जिस पर पंचायतों, स्थानीय संस्थाओं को निर्णय लेने का अधिकार दिया जा सकता है, अनिवार्य नहीं। अब उनतीस में से कितने विषय पंचायतों को सौंपे जाएंगे, यह तय करने का अधिकार राज्य विधानमंडल को है। तिहत्तरवें संशोधन की कमियों को इसी प्रकार, और अगर तिहत्तरवें संशोधन की पर्टिकुलर कमी देखें तो ये सब सेवेंटी थर्ड की कमी। इसमें स्थानीय प्रतिनिधियों के प्रशिक्षण आदि की कोई व्यवस्था नहीं। हम जानते हैं कि स्थानीय संस्थाओं के प्रतिनिधि अशिक्षित तो नहीं होते हैं, लेकिन अल्प शिक्षित जरूर होते हैं। तो एक अल्पकालिक, बहुत बड़ी नहीं, लेकिन साल में पंद्रह दिन, एक महीने की ट्रेनिंग का प्रावधान होना चाहिए ताकि ये व्यक्ति सही तरीके से अपने दायित्व का निर्वाह कर पाए। तो इन कमियों को दिखाएंगे। कुछ परंपरागत कमियां हैं और कुछ तिहत्तरवें की कमियां हैं जिसके कारण ये बहुत उत्साहजनक परिणाम नहीं दे पाई हैं संस्थाएं। लेकिन कंक्लूजन में हमें बताना है कि बिल्कुल निराशाजनक निष्पादन भी नहीं है, कुछ सकारात्मक बदलाव भी हुए। सकारात्मक बदलाव पंचायतों के माध्यम से हुए हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि राजनीतिक शक्ति का विकेंद्रीकरण तो हुआ है, राजनीतिक शक्ति का विकेंद्रीकरण, अर्थात अब नियतकालिक चुनाव होते हैं, जैसे लोकसभा के और विधानसभा के, वैसे ही पंचायत के नियतकालिक चुनाव होते हैं। अब पंचायत में प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था है, इसका मतलब सभी पद प्रत्यक्ष निर्वाचन से भरे जाते हैं। इसी प्रकार कमजोर वर्ग, अनुसूचित जाति, जनजाति, महिला को आरक्षण देने से राजनीति में इनकी भागीदारी बढ़ी है, तो एक सीमा तक राजनीतिक शक्ति का हस्तांतरण हुआ है। इसी प्रकार प्रशासनिक शक्ति का भी हस्तांतरण हुआ है। प्रशासनिक शक्ति का प्रत्यक्ष हस्तांतरण नहीं हुआ है, लेकिन उनतीस विषय ऐसे हैं जो पंचायतों को सौंपे जा सकते हैं। अब मान लो इसमें से जितने विषय सौंपे गए उससे संबंधित यदि राज्य सरकार की कोई योजना चलाई जाती है तो उसमें स्थानीय जनप्रतिनिधियों को भी भागीदारी करने का मौका मिलता है। जैसे स्थानीय स्तर पर गरीबी उन्मूलन, मनरेगा जैसी योजना चलाई गई, तो इसमें बेनिफिशियरी या लाभुक की पहचान करने में ग्राम प्रमुख की भी भूमिका होगी, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की देखरेख में उनकी भूमिका होगी, प्राथमिक स्कूलों की देखरेख में उनकी भूमिका होगी। उनतीस विषयों से संबंधित प्रशासनिक अप्रत्यक्ष रूप से शक्ति गई है और कुछ सीमा तक वित्तीय शक्ति का भी हस्तांतरण हुआ है। राज्य वित्त आयोग के माध्यम से, सोशल ऑडिटिंग के माध्यम से वित्तीय शक्ति भी हस्तांतरित हुई है। तो कुल मिलाकर यही होगा कि आशा के अनुरूप भले ही इनका प्रदर्शन ना रहा हो, लेकिन फिर भी इसे एक अग्रगामी कदम माना जाएगा।
पंचायत के मूल्यांकन से संबंधित ये प्रश्न था। तो अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं जो पॉलिटी के खंड से पूछा गया है। राज्यसभा के सभापति के रूप में भारत के उपराष्ट्रपति की भूमिका की विवेचना कीजिए। डायरेक्ट क्वेश्चन है। Discuss the role of the vice president of India as the chairman of the Rajya Sabha, 150 words. Direct सवाल है, उत्तर भी डायरेक्ट होगा, डिस्कस करना है। तो इंट्रो में हम बता सकते हैं कि आर्टिकल 63 में उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान है, जहां यह कहा गया है कि there shall be a vice president of India, Bharat का एक उपराष्ट्रपति होगा। फिर आएंगे कि उपराष्ट्रपति दो भूमिकाएं निभाता है, वाइस प्रेसिडेंट या उपराष्ट्रपति दो भूमिकाएं निभाता है। उसकी पहली भूमिका है कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में, एज द एक्टिंग प्रेसिडेंट, और हम बताएंगे कि उसकी दूसरी भूमिका है राज्यसभा का पदेन सभापति, ex officio chairman of Rajya Sabha. प्रश्न मुख्यतः इस पर है, इसलिए ज्यादा व्याख्या इसकी होगी। यहां केवल एक पंक्ति लिखी जा सकती है कि जब भी राष्ट्रपति के पद में रिक्ति होगी, वैकेंसी होगी, मृत्यु, त्यागपत्र, निर्वाचन रद्द, किसी भी कारण से राष्ट्रपति का पद रिक्त होगा, तो उसके पद को उपराष्ट्रपति तब तक धारण करेगा जब तक कि राष्ट्रपति का निर्वाचन ना हो जाए। और निर्वाचन हम सभी जानते हैं कि छह माह के भीतर होना अनिवार्य है। तो ये पहली, बट हमें फोकस किस पर करना है यहां। फिर दिखाएंगे कि राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में वह अनेक प्रकार के कार्य करता है। जैसे यदि हम पदेन सभापति के रूप में जो प्रश्न है उसके संदर्भ में यदि राष्ट्रपति की भूमिका की बात करें, उपराष्ट्रपति की, तो सबसे पहला काम है कि वह राज्यसभा में प्रक्रिया का संचालन करता है। वह राज्यसभा में प्रक्रिया का संचालन करता है। वह राज्यसभा में प्रक्रिया का संचालन करता है। प्रक्रिया का संचालन का मतलब कि सदन किस प्रकार चलेगा, यह पूरी तरह उपराष्ट्रपति की जिम्मेदारी, मतलब सभापति की जिम्मेदारी। इसमें नियमों की व्याख्या करना, किस सदस्य को कितना समय आवंटित किया जाएगा चर्चा के दौरान, इसका निर्धारण करना, किस प्रस्ताव को स्वीकार किया जाएगा, किस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया जाएगा, इस प्रकार के सारे क्रियाकलाप आते हैं। और प्रक्रिया के संचालन राज्यसभा का सभापति और लोकसभा का अध्यक्ष दोनों न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर हैं। तो सदन के भीतर क्या होता है, यह अध्यक्ष या सभापति का विवेक विशेषाधिकार है। पहला, पहली भूमिका यह है। दूसरी भूमिका, वह राज्यसभा में या सदन में व्यवस्था बनाता है। He maintains order in the house. सदन व्यवस्थित तरीके से चले यह देखना सभापति का कार्य है और इसके लिए उसके पास कई शक्तियां हैं। उसे सदस्यों को चेतावनी देने का अधिकार है, वार्न कर सकता है। उसे मार्शल के प्रयोग का अधिकार है। अभी राज्यसभा में हमने देखा पिछले एक दो सत्रों में कैसे मार्शल का प्रयोग किया गया। सदन, कोई सदस्य अगर सदन की गरिमा के विरुद्ध आचरण करता है तो उसे सदन से मार्शल बाहर ले जाते हैं और विशेष परिस्थिति में उसे सदस्यों को निलंबित करने का भी अधिकार है। तो यह भी इसकी एक भूमिका है कि सदन में व्यवस्था बनाए रखना। उसकी अन्य भूमिका जो सदन के, जो सभापति के रूप में है कि वह निर्णायक मत डालता है। वह निर्णायक मत डालता है या कास्टिंग वोट डालता है। कहां पर कास्टिंग वोट डालेगा? राज्यसभा में जब किसी विषय पर मतदान हो रहा है। निर्णायक मत का मतलब है कि अगर किसी प्रस्ताव के पक्ष में और विपक्ष में मतों की संख्या बराबर हो जाए तो गतिरोध उत्पन्न हो गया। उस गतिरोध को तोड़ने वाला जो मत होता है उसे निर्णायक मत कहते हैं। मान लीजिए 200 सदस्यों ने वोट दिया और 100 सदस्यों ने पक्ष में वोट दे दिया और 100 सदस्यों ने विपक्ष में वोट दे दिया, तो प्रस्ताव न तो पारित हुआ न रद्द हुआ। ऐसी स्थिति में अगर सभापति पक्ष में वोट डाल दे तो प्रस्ताव पारित हो जाएगा और अगर सभापति विपक्ष में वोट डाल दे तो प्रस्ताव रद्द हो जाएगा। तो हम ये भी दिखाएंगे कि वह सदन में निर्णायक मत डालता है। इसी प्रकार उसकी एक अन्य महत्वपूर्ण भूमिका है कि वह सदन में गुप्त बैठक, सदन की गुप्त बैठक का निर्धारण करता है, सीक्रेट सिटिंग। गुप्त बैठक का यह मतलब बिल्कुल नहीं है कि कहीं बद्रीनाथ केदारनाथ में जाकर गुप्त बैठक हो रही है। गुप्त बैठक उसी जगह पर, उसी बिल्डिंग में होती है। केवल इसका तकनीकी अर्थ यह है कि सदन की प्रक्रिया में कोई भी बाहरी व्यक्ति उपस्थित नहीं रहेगा। प्रेस, मीडिया, टीवी चैनल्स सब सदन की प्रक्रिया से बाहर कर दिए जाएंगे और केवल सदन को ही ज्ञात होगा कि सदन के भीतर क्या हुआ। तो विशेष परिस्थिति में वह गुप्त बैठकों का भी आयोजन कर सकता है। इसी प्रकार दल बदल विरोधी अधिनियम, एंटी डिफेक्शन लॉ।
दल बदल विरोधी अधिनियम। और हम जानते हैं कि दल बदल विरोधी अधिनियम बावनवां संविधान संशोधन 1985 में लाया गया था, दसवीं अनुसूची में पाया जाता है। दल बदल विरोधी अधिनियम के तहत यदि राज्यसभा के किसी सदस्य के संबंध में दल विधे दल बदल का आरोप लगता है तो उसकी सदस्यता की समाप्ति के संदर्भ में निर्णय लेने का अधिकार सभापति को है। यह भी उसकी एक भूमिका है सभापति के रूप में। इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि उसकी भूमिका है सदन की बैठकों का स्थगन करना, एडजॉर्नमेंट करना। एडजॉर्नमेंट, जब सत्र चलता है, सत्र कई बैठकों में बटा होता है। मान लो कि सत्र 20 दिन का है, तो ऐसा नहीं कि लगातार 20 दिनों तक वो 24 आवर्स काम करेंगे संसद में। सामान्य प्रक्रिया क्या होती है कि 11 बजे पहली बैठक बुलाई गई और जनरली 2 घंटे तक चलती है, तो 1 बजे स्थगन कर दिया गया, फिर 1 से 2 स्थगन रहा और फिर 2 बजे दूसरी बैठक बुलाई गई, फिर 6 बजे स्थगन कर दिया गया, फिर अगले दिन 11 बजे तीसरी बैठक बुलाई गई, फिर स्थगन। तो एक सत्र में कई बैठकें होती हैं और दो बैठकों को अलग करने के लिए स्थगन का प्रयोग किया जाता है। ये स्थगन कौन करते हैं? लोकसभा में अध्यक्ष और राज्यसभा में सभापति। और यहां हम दिखाएंगे कि स्थगन दो प्रकार का होता है, साधारण स्थगन, सिंपल एडजॉर्नमेंट, और साइन डाई स्थगन, साइन डाई स्थगन, simple adjournment and sine die adjournment. इसकी व्याख्या करनी पड़ेगी। सिंपल एडजॉर्नमेंट का मतलब होता है कि जब स्थगन के दौरान अगली बैठक का समय और तिथि बता दी जाए तो वह साधारण स्थगन है। मान लो 1 बजे स्थगन किया गया, यह घोषित करते हुए कि आज 2 बजे फिर आना है, तो तिथि भी बता दी गई आज और समय भी बता दिया गया 2 बजे, तो यह साधारण स्थगन है। या 6 बजे स्थगन किया गया शाम में, यह निर्देश देते हुए कि कल 11 बजे आना है, तो यह साधारण स्थगन है। बीच में 2 दिन दिवाली हो गई तो उसकी छुट्टी को छोड़ के जब डेट और समय बता दिया जाए तो उसे कहते हैं साधारण स्थगन। साइन डाई स्थगन का मतलब है अनिश्चितकालीन स्थगन।
इनडेफिनिट एडजॉर्नमेंट। और तकनीकी भाषा में इसको कहते हैं कि जब अध्यक्ष या सभापति बैठक का स्थगन करते समय अगली बैठक का समय और तिथि ना बताए तो ऐसे स्थगन को साइन डाई स्थगन कहते हैं। इसमें सदस्यों को यह पता नहीं होता है कि अगली बैठक कब होगी और कितने बजे होगी और किस तिथि को होगी, उन्हें बाद में सूचना दी जाती है। यह सारा निर्णय कौन लेते हैं? अध्यक्ष। अब चूंकि प्रसंगवत बात चल गई है तो हमें से बहुत सारे लोगों को यह लगता होगा कि जब अध्यक्ष के पास या सभापति के पास ये पावर है तो यही क्यों नहीं किया जाता है? अच्छा तो यही है, समय और ता, तारीख बता दो, फिर यह स्थगन क्यों किया जाता है? और भारत में यह बहुत ज्यादा हो रहा है, भारत में साइन डाई स्थगन बढ़ता जा रहा है। साइन डाई स्थगन अगर किसी देश में होता है अधिक तो यह इस बात का सूचक है कि शासक वर्ग में, राजनीतिक दलों में और विपक्ष में राजनीतिक परिपक्वता और तालमेल का अभाव है। साइन डाई बुरा है, बैड है, डेमोक्रेसी के लिए अच्छा नहीं है। फिर क्यों किया जाता है? मजबूरी वश किया जाता है। कोई उदाहरण लो, किसी मुद्दे पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच गतिरोध हो गया, सत्र चल रहा है, विपक्ष यूनाइट हो गया कि ईडी का छापा पड़ गया, सीबीआई का छापा पड़ गया, हम विरोध स्वरूप सदन नहीं चलने देंगे। विपक्ष अड़ गया, सत्ता पक्ष कह रहा है कि नहीं छापे तो पड़ेंगे, भ्रष्टाचार मिटाने का तरीका है, दोनों में गतिरोध हो गया। बैठक बुलाई गई, बैठक बुलाते ही विपक्ष के लोग जिंदाबाद मुर्दाबाद नारा लगाने लगे, सदन की कार्यवाही नहीं होने दी। अब अध्यक्ष या सभापति क्या करेंगे? पहले साधारण स्थगन करेंगे, दस मिनट के लिए स्थगन किया, फिर दस मिनट के बाद वही हालात, दो घंटे के लिए स्थगन किया, फिर वही हालात, दो दिन के लिए स्थगन किया, वही हालात। अब सभापति को यह समझ में आ गई बात कि जब तक इस समस्या का कोई स्थायी हल ना निकले, सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच कोई सामंजस्य पैदा ना हो, तब तक सदन नहीं चल पाएगा। जितनी बार मैं बैठक बुलाऊंगा उतनी बार जिंदाबाद मुर्दाबाद होकर बंद कर दिया जाएगा और उसे पता नहीं कि कब समाधान निकलेगा। तो मजबूर होकर सभापति क्या कहेंगे? I adjourn the house sine die, मैं सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करता हूं। तो यह साइन डाई स्थगन है। साइन डाई स्थगन कई दिनों का भी हो सकता है। तो ये सारी शक्तियां हमें यहां लिखनी है और अंत में कंक्लूजन करते हुए बताना है कि भारत में सभापति का पद समय-समय पर विवादों के दायरे में आ जाता है। यद्यपि उससे निष्पक्ष होने की अपेक्षा की जाती है, लेकिन विवादों के दायरे में आ जाता है, जिसका कारण इस पद का दलीय स्वरूप है। उपराष्ट्रपति।
सभापति के रूप में निर्वाचित होता है और चूंकि निर्वाचन राजनीतिक आधार पर होता है इसलिए समय समय पर इसमें पक्षपात के आरोप लगते हैं। फिर भी कुल मिलाकर इस पद की भूमिका भारत में बहुत विवादित नहीं रही है। तो यह कहते हुए इस प्रश्न को हम समापन करेंगे। अब अगले प्रश्न पर आते हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के सांविधिक निकाय से संवैधानिक निकाय में रूपांतरण को ध्यान में रखते हुए इसकी भूमिका की विवेचना कीजिए। Discuss the role of the National Commission for Backward Classes in the wake of its transformation from a statutory body to a constitutional body. इसका मतलब प्रश्न के दो हिस्से हैं। एक तो कह रहा है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग पहले सांविधिक निकाय या संस्था होती थी और अब यह बन चुका है संवैधानिक निकाय या संवैधानिक संस्था। और ये जो सांविधिक से संवैधानिक में रूपांतरण हुआ है, बदलाव हुआ है, इसको देखते हुए हमें इसकी भूमिका बतानी है। स्टैट्यूटरी से कॉन्स्टिट्यूशनल का ट्रांसफॉर्मेशन, इसका मतलब ऐसे प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए हमें पता होना चाहिए कि ये क्या होता है और ये क्या होता है, सांविधिक क्या है और संवैधानिक क्या है। खुद संवैधानिक निकाय या संस्था का मतलब होता है वह संस्था जिसका स्रोत संविधान में है और जो संविधान के द्वारा सृजित है। जैसे भारत के निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसे संवैधानिक संस्था कहते हैं क्योंकि अनुच्छेद 324 के द्वारा सृजित है। इसी प्रकार भारत का वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया, यह एक संवैधानिक संस्था है क्योंकि आर्टिकल 280 के द्वारा इसका सृजन हुआ है। लेकिन सांविधिक संस्था या स्टैट्यूटरी बॉडी वह संस्था है जिसका निर्माण संसद या विधायिका के कानून से होता है, संविधान से इसका निर्माण नहीं हुआ है। जैसे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग एनएचआरसी, संविधान में इसका कहीं जिक्र नहीं है। फिर यह कैसी संस्था है? सांविधिक, क्योंकि संसद ने मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, 1993 पारित किया, उसके द्वारा एनएचआरसी बना। इसी तरह राष्ट्रीय महिला आयोग, नेशनल कमीशन फॉर विमेन, सांविधिक संस्था है, संविधान में महिला आयोग का कोई जिक्र नहीं है, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम के द्वारा बनाया गया। इसी तरह राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज, सांविधिक संस्था है, संविधान में इसका जिक्र नहीं है, लेकिन राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम के द्वारा इसका निर्माण हुआ है। तो अब देखो कह रहा है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग पहले एक सांविधिक निकाय था, और वहां से रूपांतरण संवैधानिक में हुआ। तो एक हिस्सा तो इसके बारे में बताना पड़ेगा कि सांविधिक से संवैधानिक में रूपांतरण कैसे हुआ, और फिर बताना पड़ेगा कि इसकी भूमिका उसके संदर्भ में अभी क्या है, संवैधानिक निकाय के रूप में क्या इसकी भूमिका वर्तमान में है और क्या दोनों भूमिकाओं में बदलाव हुआ है, सांविधिक से संवैधानिक में रूपांतरण और उसके अनुसार राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की भूमिका। ऐसे प्रश्नों के उत्तर में पहले इसकी जर्नी बतानी होगी, ट्रांसफॉर्मेशन बताना होगा, सांविधिक से संवैधानिक। यदि हम पिछड़ा वर्ग आयोग की बात करें तो पिछड़ा वर्ग आयोग का उल्लेख आर्टिकल 340 में भी मिलता है और आर्टिकल 340 में अलग से कोई पिछड़ा वर्ग आयोग नहीं है, लेकिन उसमें कहा गया है कि सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों की स्थिति का अन्वेषण करने के लिए, जांच करने के लिए और उन्नति के लिए राष्ट्रपति समय-समय पर पिछड़े वर्ग आयोग का गठन कर सकता है। कोई परमानेंट कमीशन की बात नहीं, लेकिन बनाने की बात है। इसलिए संवैधानिक आयोग ये नहीं है, एक बाध्यकारी नहीं था। इसके तहत हम देखते हैं कि उन्नीस सौ तिरपन में प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग बना, जिसे कालेलकर आयोग कहते हैं। उन्नीस सौ उन्यासी में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग बना, जिसे मंडल आयोग कहते हैं। लेकिन वे सांविधिक आयोग नहीं थे, संवैधानिक भी नहीं थे, वे कार्यकारी आयोग थे। अब देखो एक नया शब्द आता है कार्यकारी। कार्यकारी संस्था या निकाय वह है जो कार्यपालिका के द्वारा बनाया जाता है। ये दो आयोग राष्ट्रपति ने बनाए थे। इंट्रो में दिखा सकते हैं, इंट्रोडक्शन में, कि जर्नी तो कार्यकारी से हुआ, लेकिन फिर दिखाएंगे कि जब ओबीसी के लिए आरक्षण लागू किया गया, विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार ने 1990 में ओबीसी आरक्षण लागू किया और ओबीसी आरक्षण को चुनौती दी गई इंदिरा साहनी केस। इंदिरा साहनी केस में ओबीसी आरक्षण को चुनौती दी गई। ऑफ कोर्स बहुत सारे आयाम हैं निर्णय के, बट हमारे लिए यहां जो रेलेवेंट है इस निर्णय का हिस्सा वो ये है कि तमाम बातों के अलावा इसमें क्रीमी लेयर की बात की गई। कहा गया कि पिछड़े वर्गों का आरक्षण ठीक है, लेकिन जो क्रीमी लेयर है, जो ओबीसी में साधन संपन्न हिस्सा है, उसे आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। और क्रीमी लेयर इससे संबंधित अन्य मामलों की पहचान के लिए सुप्रीम कोर्ट ने भारत सरकार को यह निर्देश दिया कि एक पिछड़ा वर्ग आयोग का स्थायी तौर पर गठन किया जाए, परमानेंट बैकवर्ड क्लास कमीशन बनाया जाए। और तब हम जानते हैं कि इंदिरा साहनी केस के निर्णय के आलोक में उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम पारित किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में, अगले हिसाब। अब ये किसने किया? संसद ने। और इसी के आधार पर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, national commission for backward class की अब स्थायी तौर पर स्थापना हुई। और यहां पर एनसीबीसी या पिछड़ा वर्ग आयोग एक सांविधिक संस्था के रूप में है, स्टैट्यूटरी बॉडी। तो जर्नी इसी प्रकार दिखाएंगे कि ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हुआ। यहां इसके जो कार्य थे, किसके? एनसीबीसी के, वे कार्य इंदिरा साहनी केस के निर्णय के आधार पर डिफाइन किए गए थे, तो इसकी भूमिका काफी सीमित थी, कम थी। मुख्य कार्य क्रीमी लेयर की पहचान, ओबीसी के निर्धारण में सहायता देना और पिछड़े वर्गों के बारे में अन्वेषण करना था। तो भूमिका मुख्यतः इसके परिप्रेक्ष्य में थी और सांविधिक संस्था थी। फिर आगे हम बताएंगे कि वन जीरो सेकेंड एक सौ दूसरा संविधान संशोधन 2018, इसके द्वारा भारत के संविधान में आर्टिकल 338 बी डाला गया। इससे पहले ही आर्टिकल 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग था, 338 में अनुसूचित जनजाति आयोग था और उसके नीचे आर्टिकल 338 बी आता है। 338 बी के द्वारा अब NCBC, national commission for backward classes, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया गया। यह पहला हिस्सा होगा उत्तर का कि एक सांविधिक आयोग से संवैधानिक आयोग तक की इसकी यात्रा क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन क्या है। अब दिखाएंगे कि इसकी भूमिका क्या है इसके संदर्भ में। तो हम बताएंगे कि संवैधानिक आयोग के रूप में अब इसकी भूमिका आर्टिकल 338 बी में बहुत व्यापक बना दी गई है। पहले भूमिका छोटी थी, अब इसकी भूमिका बहुत व्यापक है। जैसे अब इसकी भूमिका क्या-क्या है, तो पहली भूमिका है पिछड़े वर्गों को प्राप्त संवैधानिक और कानूनी संरक्षणों की देखरेख करना। इसका तात्पर्य यह हो गया कि जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, संविधान में उनको बहुत सारे संरक्षण दिए गए हैं, छूटें दी गई हैं, सुविधाएं जैसे आरक्षण।
इसको हर जगह सही तरीके से लागू किया जाए, हर जगह उन सुविधाओं को इन्हें वास्तव में उपलब्ध करवाया जाए। इस सब की देखरेख करने वाला एक प्रकार से एक वॉच डॉग है जो देखेगा कि हर यूनिवर्सिटी इस आरक्षण को लागू कर रही है या नहीं, हर संस्था इस आरक्षण को लागू कर रही है या नहीं, अगर उन्हें फीस में छूट दी गई है तो उसको लागू किया जा रहा है या नहीं, अगर एज में रिलैक्सेशन दिया गया है उसे लागू किया जा रहा है। पहला कार्य या पहली भूमिका क्या है? पिछड़े वर्गों को प्राप्त संवैधानिक कानूनी संरक्षणों की देखरेख करना। अब देखो ये सब इसकी भूमिका व्यापक हो गई। दूसरी इसकी भूमिका है कि पिछड़े वर्ग के किसी सदस्य के साथ यदि अन्याय होता है उसकी शिकायत की जांच करना। मान लो कि किसी पिछड़े वर्ग के सदस्य के साथ उसके कार्यालय में इसलिए भेदभाव होता है कि उसकी जाति पिछड़ी है, तो ऐसी स्थिति में उस शिकायत की जांच करेगा, कार्रवाई करेगा। इसी प्रकार इसका तीसरा कार्य है, भूमिका है कि जब भी पिछड़े वर्ग से संबंधित कोई नीति बनेगी और सरकार परामर्श मांगेगी तो उसमें यह परामर्श देगा, क्योंकि पिछड़े वर्ग का आयोग का सदस्य, एनसीबीसी का सदस्य बनने की योग्यताओं में यह है कि पिछड़े वर्ग का विशेषज्ञ होना चाहिए समस्याओं का। इसी प्रकार कोई भी पिछड़े वर्ग से संबंधित कल्याण योजनाएं चलेंगी तो उसमें यह विशेषज्ञ परामर्श उपलब्ध करवाएगा। और अब जो एनसीबीसी है उसमें एनसीबीसी को एक सिविल कोर्ट, एक सिविल कोर्ट की शक्ति प्राप्त है, क्रिमिनल कोर्ट नहीं, सिविल कोर्ट। सिविल कोर्ट का मतलब है कि यह जब अनुसंधान आदि करेगा, जांच करेगा, तो किसी भी व्यक्ति या संस्था को नोटिस या समन भेज सकता है और माना जाएगा कि वह एक न्यायालय का समन है। कोई दस्तावेज प्रस्तुत करने के लिए कह सकता है, एफिडेविट या शपथ पत्र के लिए कह सकता है, गवाही देने के लिए बुला सकता है, कोई रिकॉर्ड मंगवा सकता है। तो एक सिविल कोर्ट की भी शक्तियां प्राप्त हैं और हम दिखाएंगे कि अब इसकी भूमिका काफी व्यापक हो गई है। तो इस तरह से दो हिस्से में बांटकर दिखाना है कि सांविधिक आयोग से संवैधानिक आयोग तक इसकी यात्रा क्या थी और संवैधानिक आयोग के रूप में इसकी भूमिका क्या है। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। राज्यपाल पर यह प्रश्न है, राज्यपाल द्वारा विधायी शक्तियों के प्रयोग की आवश्यक शर्तों का विवेचन कीजिए। विधायिका के समक्ष रखे बिना राज्यपाल द्वारा अध्यादेशों के पुनः प्रख्यापन की वैधता की विवेचना कीजिए। Discuss the essential conditions for exercise of the legislative powers by the governor. Discuss the legality of re-promulgation of ordinances by the governor without placing them before the legislature. तो प्रश्न मुख्यतः राज्यपाल की विधायी शक्ति पर है।
और उसमें भी मुख्य प्रश्न का बल है अध्यादेश पर। और सच्चाई यही है कि विधायी शक्तियां तो अनेक हैं, लेकिन जिसे सबसे प्रमुख विधायी शक्ति माना जाता है, चाहे वह राष्ट्रपति के लिए हो चाहे राज्यपाल के लिए हो, वह अध्यादेश है। तो विधायी शक्ति का जब प्रयोग करेगा राज्यपाल तो शर्तें क्या होंगी, और क्या बार-बार अगर वह एक ही अध्यादेश को जारी करे तो वह अध्यादेश किस सीमा तक वैध होगा? प्रश्न अच्छा है, थोड़ा पेचीदा भी है, लेकिन बढ़िया प्रश्न है। इसको कैसे हम हल करेंगे? सबसे पहले ऑफ कोर्स इंट्रोडक्टरी हिस्से में आप राज्यपाल का परिचय दे सकते हैं और कह सकते हैं कि राज्य के संवैधानिक प्रमुख के रूप में आर्टिकल 153 में राज्यपाल के पद का निर्माण किया गया है। फिर सीधे आ जाएंगे कि राज्यपाल को अनेक प्रकार की शक्तियां प्राप्त हैं, जैसे प्रशासनिक शक्ति, विधायी शक्ति, क्षमादान की शक्ति, स्वविवेक की शक्ति। और उसके बाद हमारा फोकस होगा राज्यपाल की विधायी शक्ति, लेजिस्लेटिव पावर ऑफ गवर्नर। तो इंट्रो के बाद सीधे किस पर आ जाएंगे? विधायी शक्ति। और ध्यान रखना कि विधायी शक्ति में सबसे महत्वपूर्ण शक्ति अध्यादेश ही है, इसलिए जब विधायी शक्ति की बात की जाती है तो उसका मुख्य मतलब अध्यादेश है। तो इस प्रश्न को हमें अध्यादेश के संदर्भ में समझना है, ऑर्डिनेंस के संदर्भ में। फिर भी विधायी शक्तियों का एक लिस्ट भी देंगे और तब अध्यादेश पर आएंगे। इसका मतलब वह राज्य विधानमंडल का अंग है, जैसे राष्ट्रपति संसद का अंग है, वैसे ही राज्यपाल राज्य विधानमंडल का अंग है। यहां पर इस चीज को ध्यान रखना है कि अंग की बात की जा रही है, ऑर्गन, मेंबर नहीं है। राष्ट्रपति संसद का सदस्य नहीं है, लेकिन उसका एक अंग है। संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। और मेंबर्स किसके होते हैं? लोकसभा और राज्यसभा के। वैसे ही राज्य विधानमंडल का एक अंग राज्यपाल भी। राज्यपाल राज्य विधानमंडल का अंग है, वह राज्य विधानमंडल का सत्र बुलाता है, यह भी उसकी विधायी शक्ति है। इसी प्रकार वह राज्य विधानमंडल का सत्रावसान करता है, मतलब सत्र की समाप्ति करता है। फिर बताएंगे कि वह विधान परिषद में एक बटे छह सदस्यों का मनोनयन करता है। फिर बताएंगे कि जब राज्य विधानमंडल से पारित होकर कोई विधेयक राज्यपाल के पास आता है तो वह उस पर सहमति दे सकता है, यस कर सकता है, वह उसे अस्वीकृत कर सकता है, वह उसे पुनर्विचार के लिए राज्य विधानमंडल को लौटा सकता है। और इसके साथ साथ एक और विकल्प है कि वह उसे राष्ट्रपति के पुनर्विचार के लिए आरक्षित कर सकता है। पहले कम इंपॉर्टेंट विधायी शक्तियां बताएंगे और फिर एक हिस्सा यह हो गया, अगले हिस्से में आएंगे कि विधायी शक्ति में सबसे महत्वपूर्ण शक्ति है अध्यादेश या ऑर्डिनेंस। अध्यादेश के बारे में विस्तार पूर्वक बताना पड़ेगा क्योंकि प्रश्न अध्यादेश पर ही है। तो आर्टिकल 213 में राज्यपाल की अध्यादेश की शक्ति है। तो दो आर्टिकल बड़े रोचक हैं। आर्टिकल 123 इसमें राष्ट्रपति की अध्यादेश की शक्ति है और 213 में राज्यपाल है। दोनों में डिजिट वही है 123 213, बट यहां हमें किसको रेफर करना है? 213। अनुच्छेद 213 में राज्यपाल की अध्यादेश जारी की शक, करने की शक्ति है। फिर बताएंगे कि आर्टिकल 213 कहता है कि जब राज्य विधानमंडल का सत्र न चल रहा हो और राज्यपाल का यह समाधान हो जाए कि किसी विषय के बारे में निर्णय लेना जरूरी है तो वह अध्यादेश जारी कर सकता है। राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश राज्य विधानमंडल का सत्र प्रारंभ होने की तिथि से छह माह तक लागू रहेगा। यदि छह माह के भीतर राज्य विधानमंडल साधारण बहुमत से उसका अनुमोदन कर दे तो अध्यादेश स्थायी हो जाएगा, कहलाएगा अध्यादेश लेकिन स्थायी हो जाएगा। लेकिन यदि राज्य विधानमंडल सत्र प्रारंभ होने की तिथि से छह माह के भीतर, छह सप्ताह के भीतर अनुमोदन ना करे, छह सप्ताह अनुमोदन ना करे तो अध्यादेश समाप्त हो जाएगा और राज्यपाल संघ सूची, राज्यपाल राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है। शॉर्ट इंट्रो देंगे कि अध्यादेश क्या है। अब देखो प्रश्न है कि विधायी शक्ति से संबंधित शर्तें, तो यह शर्तें इसी के लिए। तो हम बताएंगे कि राज्यपाल जब इस महत्वपूर्ण विधायी शक्ति का प्रयोग करता है तो कुछ शर्तों का पालन करना पड़ेगा। जैसे पहली शर्त है कि सामान्य यह मंत्री परिषद के परामर्श पर ही होना चाहिए। इसका मतलब अध्यादेश जारी करना राज्यपाल की स्वविवेक की शक्ति के तहत स्वीकृत नहीं है। पहली शर्त क्या होगी कि जब भी अध्यादेश जारी होगा मंत्री परिषद के परामर्श पर होगा। दूसरी बात कि यह तभी होगा जब राज्य विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा हो। जब राज्य विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा है अध्यादेश तभी जारी होगा।
अध्यादेश का विधानमंडल द्वारा अनुमोदन होना जरूरी है सत्र प्रारंभ होने की तिथि से छह सप्ताह के भीतर, और राज्यपाल केवल राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है। तो यह प्रश्न का पहला हिस्सा है। विधायी शक्ति के प्रयोग से संबंधित शर्तें क्या है? तो विधायी शक्ति, उसमें फोकस अध्यादेश और उससे जुड़ी शर्तें ये है। अब आते हैं दूसरा हिस्सा कि यदि राज्यपाल एक ही अध्यादेश को बार-बार जारी करे, बार-बार जारी करे और राज्य विधानमंडल की स्वीकृति ना ले, तो यह किस सीमा तक वैध है, किस सीमा तक वैध है? इसको इस रूप में समझें कि अध्यादेश जारी किया गया और अध्यादेश के लिए यह जरूरी है कि जब राज्य विधानमंडल का सत्र बुलाया गया तो सत्र प्रारंभ होने की तिथि से छह सप्ताह के भीतर राज्य विधानमंडल में उसे रखा जाए और साधारण बहुमत से उसको स्वीकार करवाया जाए, तब अध्यादेश स्थायी हो जाएगा। लेकिन यदि ऐसा ना किया जाए तो अध्यादेश खत्म हो जाएगा और अध्यादेश खत्म हुआ और फिर उसी अध्यादेश को विधानमंडल का सत्र समाप्त होने के बाद फिर जारी कर दिया जाए, तो दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार, और अगर इस तरह से उसे बार-बार एक ही अध्यादेश को जारी किया जाए तो यह किस सीमा तक वैध होगा? प्रश्न ये पूछ रहा है। तो हम यहां बताएंगे कि भारत के संविधान में राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा अध्यादेश कितनी बार जारी किया जाएगा इसकी कोई समय, इसकी कोई संख्या नहीं है। इसका मतलब संविधान में मौन है। एक ही अध्यादेश बार-बार जारी किया जा सकता है या नहीं, मौन है, तो मना ही तो नहीं है। इसके कारण कई बार एक ही अध्यादेश को बार-बार जारी किया जा सकता है। लेकिन हम कहेंगे कि यह संविधान की मूल आत्मा के विरुद्ध है, क्योंकि अध्यादेश जारी करना एक विधायी शक्ति है और विधायी शक्ति का प्रयोग शक्ति पृथक्करण के तहत राज्य विधानमंडल को ही करना चाहिए। एक प्रकार से विशेष परिस्थिति में, विशेष परिस्थिति में जब विधानमंडल सत्र में नहीं है तब कार्यपालिका उसकी शक्ति ग्रहण करती है, लेकिन संविधान की सोच यही कहती है कि यह अस्थायी होना चाहिए। इसका मतलब कि आप अध्यादेश जारी करिए, फिर अनुमोदन करवाइए। अनुमोदन नहीं होता है तो बार-बार जारी करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि ऐसा राज्यपाल करे तो हम कहेंगे यदि बिना विधानमंडल के अनुमोदन के और अध्यादेश को बारी-बारी, बार-बार जारी किया जाता है तो यद्यपि संविधान में इसकी कोई रोक नहीं, लेकिन यह संविधान की मूल भावना के विरुद्ध है और न्यायालय ने भी अनेक वादों में, केस लॉज में इसको संविधान की मूल भावना के विरुद्ध और एक प्रकार से अवैध माना है। तो कुछ केसेस का रेफरेंस देंगे, जैसे Cooper case, LC Cooper, Cooper case और एके रॉय केस को हम रेफर कर सकते हैं। कूपर केस और एके रॉय केस ये दोनों ही अध्यादेश से संबंधित केस हैं। ऑफ कोर्स राष्ट्रपति, तो जो राष्ट्रपति पर लागू वही राज्यपाल। कूपर केस और एके रॉय केस में यह कहा गया कि कार्यपालिका, राष्ट्रपति या राज्यपाल यदि अध्यादेश जारी करे तो परिस्थिति अध्यादेश के अनुकूल थी या नहीं, इसका न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है। यदि राष्ट्रपति या राज्यपाल अध्यादेश जारी करते हैं तो उनका जो समाधान है, सेटिस्फैक्शन है कि अध्यादेश जारी करने की परिस्थिति आ चुकी है, वो समाधान सही है या नहीं, न्यायालय में इसको चुनौती दी जा सकती है और न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। तो अब देखो, अगर बार-बार अध्यादेश आप जारी करते हैं, यह आपका सेटिस्फैक्शन है कि परिस्थिति बन चुकी है, तो न्यायालय में इसके अनुसार मामला जाएगा। इससे भी इंपॉर्टेंट केस जिसमें साफ-साफ मनाही की गई वो है डीसी वाधवा केस, और यह तो मुख्यतः राज्यपाल के ही संदर्भ में है। DC Wadhwa case, DC Wadhwa case versus the state of Bihar. Bihar राज्य में एक दौर में चौदह वर्षों तक लगातार अध्यादेश चलता रहा, अध्यादेशों से शासन। डीसी वाधवा केस में सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा कि राज्यपाल या राष्ट्रपति यदि अध्यादेश जारी करते हैं तो अध्यादेश को बार-बार जारी करना संविधान के साथ छल है, रिप्रमल्गेशन बार-बार नहीं हो सकता। और यदि बार-बार होता है तो उसके लिए कलरेबल लेजिस्लेशन का उसे उदाहरण माना गया। कलरेबल लेजिस्लेशन। अब देखो एक नया शब्द आता है, आभासी विधायन या आभासी विधि निर्माण। नॉर्मली फेडरलिज्म के संदर्भ में यह टर्म आता है, लेकिन जहां भी आभासी विधायन का मतलब है कि जिस विषय पर मुझे विधि निर्माण की शक्ति नहीं है उस विषय पर भी मैं विधि निर्माण का प्रयास करूं।
और उसकी गलत व्याख्या करके, तो उसको कहते हैं colourable legislation. Colourable legislation bad है, नहीं होना चाहिए। जिसकी जहां तक पावर है वो वहीं तक विधि निर्माण करेगा। यहां पर कहा गया कि अगर बार-बार आप अध्यादेश जारी करते हैं तो यह कलरेबल लेजिस्लेशन है, और इसीलिए एक ही अध्यादेश यदि बार-बार जारी किया जाता है बिना विधानमंडल की स्वीकृति लिए तो वह वैध नहीं होगा। तो ये सारे डिबेट्स इस प्रश्न में दिखाने थे। तो अब देखो प्रश्न के दो हिस्से साफ हैं कि अध्यादेश और विधायी शक्ति क्या है, उसकी शर्तें क्या है, और सेकंड में कि बार-बार अगर अध्यादेश जारी किया जाए तो क्या वह वैध होगा, तो हमें कहना नहीं, डीसी वाधवा केस के बाद उसे वैध नहीं माना जाएगा और वह कलरेबल लेजिस्लेशन या आभासी विधायन का हिस्सा है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत और फ्रांस के राष्ट्रपति के निर्वाचित होने की प्रक्रिया का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। Critically examine the procedures through which the presidents of India and France are elected. इस बार के लिए बहुत ही संभावित प्रश्न था और अगर याद करें तो इसको गेस के रूप में भी मैंने दिया था कि फ्रांस के राष्ट्रपति का चुनाव इस बार आ सकता है, इसलिए क्योंकि फ्रांस के राष्ट्रपति का चुनाव हुआ है इसी साल। और हमारे सिलेबस में यूपीएससी सिविल सर्विसेज के सिलेबस में जो जनरल स्टडीज का पेपर टू है उसमें एक टॉपिक है भारत की संवैधानिक योजना की विश्व की संवैधानिक योजना से तुलना। ऑफ कोर्स फ्रांस के राष्ट्रपति का चुनाव इस बार के गेस में था और बहुत अच्छी बात है कि ये आया है। तो देखो ये प्रश्न ढाई सौ शब्दों का है जो पूछता है भारत के राष्ट्रपति के चुनाव और फ्रांस के राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में दोनों का आलोचनात्मक परीक्षण। ऑफ कोर्स चुनाव की प्रक्रिया आदि का वर्णन करना भी यहां पर जरूरी होगा। संक्षेप में भारत के राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया से हम सभी परिचित हैं, यद्यपि काफी जटिल है और यदि उसको समझाया जाए तो ऑफ कोर्स एक से डेढ़ घंटे लगेंगे। तो भारत के राष्ट्रपति की प्रक्रिया के बारे में हम जानते हैं कि भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष निर्वाचन, आनुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा चुना जाता है। एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा चुना जाता है। और फिर हम बताएंगे कि एक निर्वाचक मंडल के द्वारा, चूंकि ढाई सौ शब्दों का प्रश्न है तो स्कोप है, एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होता है जिसमें संसद और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं।
फिर उस प्रक्रिया को हम बताएंगे, जो लंबी प्रक्रिया भी एक्सप्लेन करना संभव नहीं है, बट हम सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा, तो उसमें निर्वाचक मंडल के प्रत्येक सदस्य को एक वोट देने का अधिकार होता है, लेकिन प्रत्येक का मूल्य अलग-अलग होता है और निर्वाचक मंडल के सदस्य अपनी पसंद के अनुसार उम्मीदवारों में वरीयता का क्रम सूचित करते हैं। फिर प्रथम चक्र की मतगणना होती है, जिसमें प्रथम वरीयता के अनुसार उम्मीदवारों के बीच वोट हस्तांतरित कर दिए जाते हैं। यदि किसी उम्मीदवार को निर्वाचन कोटा मतलब 50% से ज्यादा मूल्य प्राप्त हो जाए तो निर्वाचित हो जाएगा, नहीं तो सबसे कम वोट प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को बाहर कर दिया जाएगा और उसके जो वोट हैं वो द्वितीय वरीयता के अनुसार शेष उम्मीदवारों में हस्तांतरित कर दिए जाएंगे। अगर किसी को निर्वाचन कोटा इसके बाद मिल जाए तो ठीक है, वरना अब जो सबसे कम है फिर उसे बाहर करके उसके वोट दूसरी और तीसरी वरीयता के अनुसार हस्तांतरित करेंगे। तो यह प्रक्रिया भारत के राष्ट्रपति के जो हम सभी पढ़ते हैं। यहां मुख्य चीज क्या है, फ्रांस के राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया। और फ्रांस के राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रक्रिया बहुत ही रोचक और बहुत ही बेहतरीन है। को फ्रांस के राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया को समझने के लिए हमें जानना पड़ेगा कि जो फ्रेंच सिस्टम है वह मुख्यतः अध्यक्षात्मक प्रणाली है। यद्यपि उसमें संसदीय के कुछ तत्व हैं, लेकिन बेसिकली जो फ्रेंच सिस्टम है वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है। हम जानते हैं कि अध्यक्षात्मक प्रणाली में वास्तविक शक्ति राष्ट्रपति में होगी। अध्यक्षात्मक प्रणाली में वास्तविक शक्ति राष्ट्रपति में होती है और इसीलिए जिस देश में भी अध्यक्षात्मक प्रणाली होगी, हमारे यहां राष्ट्रपति के पास वास्तविक शक्ति नहीं है क्योंकि हमारे यहां संसदीय प्रणाली है। लेकिन अध्यक्षात्मक प्रणाली जैसे अमेरिका में, फ्रांस में वास्तविक शक्ति राष्ट्रपति में होती है। फ्रांस में भी वास्तविक शक्ति राष्ट्रपति में है और चूंकि वास्तविक शक्ति राष्ट्रपति में है, इसीलिए लोकतंत्र की यह मांग है कि राष्ट्रपति को जनता का प्रतिनिधि होना चाहिए। भारत में राष्ट्रपति के लिए जनता का प्रतिनिधि होना अनिवार्य नहीं है, प्रधानमंत्री के लिए अनिवार्य है। इसलिए प्रधानमंत्री लोकसभा में बहुमत दल के नेता को नियुक्त किया जाएगा क्योंकि वो वास्तविक शक्ति संपन्न है और लोकतंत्र जनता का शासन है। लेकिन फ्रांस में जनता का प्रतिनिधि किसको होना पड़ेगा? राष्ट्रपति। और इसीलिए सामान्यतः जहां पर भी अध्यक्षात्मक होगी, जैसे फ्रांस में, तो फ्रांस में राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। भारत के राष्ट्रपति का अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, लेकिन फ्रांस में चूंकि राष्ट्रपति को पावरफुल बनाना है, इसीलिए जनता का प्रतिनिधि होना चाहिए और उसका प्रत्यक्ष निर्वाचन होना चाहिए। यदि भारत के संदर्भ में प्रत्यक्ष निर्वाचन को देखो तो भारत में प्रत्यक्ष निर्वाचन लोकसभा में है और विधानसभा में है। प्रत्यक्ष निर्वाचन का मतलब है कि जनता स्वयं वोट देगी और अपने प्रतिनिधि को चुनेगी। सामान्यतः प्रत्यक्ष निर्वाचन, मैं कह रहा हूं सामान्यतः, जनरली प्रत्यक्ष निर्वाचन फर्स्ट पास्ट द पोस्ट पद्धति से संचालित होता है। First past the post system से चलता है। मैं सामान्यतः फ्रांस की बात नहीं कर रहा हूं। भारत में लोकसभा का चुनाव, विधानसभा का चुनाव, यह फर्स्ट पास द पोस्ट पद्धति से होगा। फर्स्ट पास द पोस्ट पद्धति का मतलब है कि जिस उम्मीदवार को चुनाव में सबसे ज्यादा मत प्राप्त होंगे वो निर्वाचित घोषित कर दिया जाएगा। बहुमत या निर्वाचन कोटा होना अनिवार्य नहीं है। जैसे मान लीजिए ए बी सी डी ई, ये चुनाव में कैंडिडेट है, बी को 35% वोट मिला, इसे 30 मिला, इसे 5% मिला, इसे 18 मिला और इसे 12 मिला। किसी को भी 50% से ज्यादा नहीं मिला। लेकिन first past the post system या भारत का सिस्टम लोकसभा में कहेगा बी चुनाव जीत गया। यह है first past the post system. सामान्यतः प्रत्यक्ष निर्वाचन किससे चलता है? First past the post system. लेकिन इसकी समस्या क्या है कि इसमें पूर्ण बहुमत सुनिश्चित हुए बिना, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी प्राप्त हुए बिना कैंडिडेट चुनाव जीत जाता है। आलोचना के तौर पे कोई कह सकता है कि बी को आपने निर्वाचित किया लेकिन 35% बी के साथ है, इसका मतलब 65% तो बी के साथ नहीं है, उसके विरोध में हो या नहीं हो लेकिन बी के साथ तो नहीं है, फिर कैसा बहुमत है। लेकिन व्यवहारिक प्रणाली यही। अब फ्रांस में यह समस्या थी कि फ्रांसवासी राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष निर्वाचन करवाना चाहते थे, लेकिन वो ये भी चाहते थे कि प्रत्यक्ष निर्वाचन में भी राष्ट्रपति पूर्ण बहुमत का प्रतिनिधि हो। इसका मतलब सिस्टम डायरेक्ट इलेक्शन का चाहिए, लेकिन उसमें चाहते थे कि 50% से ज्यादा वोट प्राप्त करने वाला ही राष्ट्रपति बने। Of course first past the post system में संभव नहीं था। तब फ्रांस में First past the post system के विकल्प में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए एक नई पद्धति अपनाई गई, जिसको कहते हैं सेकेंड बैलेट सिस्टम। इसका मतलब फ्रांस के राष्ट्रपति का चुनाव जिस पद्धति से होता है उसको द्वितीय मतपत्र प्रणाली, द्वितीय मतपत्र प्रणाली या सेकेंड बैलेट सिस्टम कहते हैं। सेकेंड बैलेट सिस्टम का उद्देश्य, इसका ऑब्जेक्टिव है प्रत्यक्ष निर्वाचन, प्रत्यक्ष निर्वाचन में पूर्ण बहुमत सुनिश्चित करना। ध्यान से देखो, प्रत्यक्ष निर्वाचन में पूर्ण बहुमत सुनिश्चित करना। जिन्होंने कक्षाएं अटेंड की उनको पता है कि रिपीटेशन हो रहा है, बट ये सभी के लिए है। प्रत्यक्ष निर्वाचन में पूर्ण बहुमत सुनिश्चित करना, क्योंकि फर्स्ट पास द पोस्ट में प्रत्यक्ष निर्वाचन है लेकिन पूर्ण बहुमत नहीं है। और सेकंड बैलेट, तो सेकंड बैलेट या फ्रांस के राष्ट्रपति के चुनाव की का उद्देश्य क्या है? प्रत्यक्ष निर्वाचन में पूर्ण बहुमत 50% से ज्यादा मिल जाए। अब इसी के लिए सेकंड बैलेट सिस्टम में या फ्रांस के राष्ट्रपति का चुनाव दो चरणों में होता है, टू फेजेज में होता है। एक को कहते हैं फर्स्ट बैलेट या प्रथम मतपत्र, यह पहले चरण की वोटिंग है, और दूसरे को कहते हैं सेकेंड बैलेट। फ्रांस के राष्ट्रपति का चुनाव दो चरणों में होगा, फर्स्ट बैलेट प्रथम चरण की वोटिंग, सेकेंड बैलेट दूसरे चरण की। सबसे पहले फ्रांस में होगा फर्स्ट बैलेट। फर्स्ट बैलेट में जो भी व्यक्ति राष्ट्रपति बनने की योग्यता रखते हैं, ऐसे सभी व्यक्तियों को चुनाव लड़ने का अधिकार होता है। तो मान लो कि फर्स्ट बैलेट में A, B, C, D, E, F इन सारे लोगों ने चुनाव लड़ा। जैसे फ्रांस में अभी जो चुनाव हुए तो मैरी पेन और जो अभी राष्ट्रपति बने हैं इमैनुअल मैक्रो और कई लोगों ने चुनाव लड़ा, वो फर्स्ट बैलेट था। फर्स्ट बैलेट में अगर मान लो किसी उम्मीदवार को 50% से ज्यादा वोट मिल गया, अगर मिल जाता है तो, तो फर्स्ट बैलेट में ही राष्ट्रपति निर्वाचित हो जाएगा, तब सेकंड बैलेट जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उद्देश्य क्या है? पूर्ण बहुमत। लेकिन मान लीजिए कि फर्स्ट बैलेट में स्थिति ये वाली बनती है 35%, 30%, 5%।
दस प्रतिशत, बारह प्रतिशत और आठ प्रतिशत। मेरा गणित कमजोर है बट मैं समझता हूं हंड्रेड परसेंट शायद हो गया होगा। बाईस आठ तीस, तीस साठ, हाँ हो गया। ये रहा। इसका मतलब कि फर्स्ट बैलेट में किसी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला। तो ऐसी स्थिति में अब आएगा फ्रांस के राष्ट्रपति में सेकेंड बैलेट। तो ये जो हिस्सा, ये जो चुनाव है, ये फर्स्ट बैलेट है। सेकेंड बैलेट में टॉप टू को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। यहां पर टॉप टू कौन कौन से हैं? बी और सी। अब यहां पर इमैनुअल मैक्रो और ली पेन को सेलेक्ट कर दिया जाएगा, बाकी सब बाहर कर दिए जाएंगे। सेकेंड बैलेट में अब बी और सी को सेलेक्ट किया गया, जो टॉप टू है, फर्स्ट और सेकेंड, और फिर से मतदान होगा, उसको कहते हैं सेकेंड बैलेट। और सेकेंड बैलेट में किसी ना किसी को 50 परसेंट से ज्यादा वोट मिल जाएंगे, और जिसको भी 50 परसेंट से ज्यादा वोट मिल जाएंगे वही राष्ट्रपति निर्वाचित होगा। तो हमने देखा कि कैसे प्रत्यक्ष निर्वाचन हुआ और उसमें पूर्ण बहुमत सुनिश्चित किया गया। तो सेकेंड बैलेट में केवल दो लोगों के बीच चुनाव होगा, बराबर हो जाए तब क्या होगा? को विश्व का कोई भी संविधान, चाहे भारत का संविधान हो, इसका जवाब नहीं देता है, क्योंकि यह केवल एक काल्पनिक प्रश्न है। और संविधान निर्माताओं को पता होता है कि जहां करोड़ों लोग वोट डाल रहे हैं वहां पर इस तरह की बराबरी नहीं होगी। आज तक फ्रांस में नहीं हुई है। फिर भी अगर हो जाए, कोई कहे कि नहीं कहीं हो जाए तो, कहीं आकाश टूट पड़े तो, तो उसका जवाब यह है कि न्यायालय, चुनाव आयोग, वो संस्थाएं उसी के लिए बनाई गई। तो यह माना जाता है कि किसी न किसी को पूर्ण बहुमत मिल जाएगा। यह फ्रांस के राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया है, जिसे हम सेकंड बैलेट सिस्टम कहते हैं। इस तरह हमने देखा कि भारत और राष्ट्रपति, अब यदि दोनों की तुलनात्मक मतलब आलोचनात्मक दोनों की बात करें कि कौन बेहतर है क्या है, तो हम कहेंगे कि भारत के राष्ट्रपति की प्रणाली अत्यधिक जटिल है, ये उसकी कमी है, लेकिन बहुत कम खर्चीली है, ये उसका मेरिट है। फ्रांस के राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली में पूर्ण बहुमत तो सुनिश्चित होता है, ये उसकी मेरिट है, लेकिन यह खर्चीली बहुत है। इमेजिन करो कि दो बार चुनाव हो रहे हैं, दो बार पूरे देश में बूथ बंद है। फिर भी हम कहेंगे कि दोनों अपनी अपनी जगह बहुत ही सटीक तरीके से कार्य कर रहे हैं। तो यह है भारत के राष्ट्रपति और फ्रांस के राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित प्रश्न। उसके बाद अगले प्रश्न पर आते हैं। आदर्श आचार संहिता के उद्भव के आलोक में भारत के निर्वाचन आयोग की भूमिका का विवेचन कीजिए। यह भी डायरेक्ट प्रश्न है, बट देखो, discuss the role of the Election Commission of India in the light of the evolution of the model code of conduct. तो एक वर्ड यहां पर क्या है?
इवोल्यूशन, आदर्श आचार संहिता का उद्भव। इसका मतलब यदि प्रश्न में इस तरह का कोई भी शब्द हो, वो डायरेक्ट भी पूछ सकते थे कि भारत के निर्वाचन आयोग की भूमिका का आचार संहिता के आलोक में मूल्यांकन करें, लेकिन यदि उद्भव वर्ड है तो हमें थोड़ा सा इसका इवोल्यूशन बताना होगा कि आचार संहिता कहां से आई, इसका क्या आधार है, क्या संविधान में है, और फिर आदर्श आचार संहिता को बताते हुए चुनाव आयोग की भूमिका को बताना पड़ेगा। इसका मतलब सबसे पहले जानते हैं कि आदर्श आचार संहिता का उद्भव या इवोल्यूशन भारत में कहां से हुआ। अगर हम मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की बात करें, या जिसे आदर्श आचार संहिता कहते हैं, भारत के संविधान में कहीं भी आदर्श आचार संहिता का कोई उल्लेख नहीं है, संविधान इसका स्रोत नहीं, ऐसा कोई कानून भी नहीं है, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम या संसद के किसी कानून में भी प्रत्यक्षतः इसका उल्लेख नहीं है। लेकिन भारत में आदर्श आचार संहिता फिर भी अस्तित्व में रहती है और अब तो हर चुनाव में रहती है। आदर्श आचार संहिता फिर आई कहां से, उद्भव कैसे हुआ? तो देखो, आदर्श आचार संहिता का मतलब है कि वे नियम, आचरण के वे नियम जिनका राजनीतिक दलों को, उम्मीदवारों को पालन करना चाहिए चुनाव के दौरान। तो चुनाव के दौरान हमारा आचरण क्या होगा, ऐसे निर्देश चुनाव आयोग समय-समय पर जारी करता था। और सबसे पहले 1960 में केरल विधानमंडल के चुनाव में चुनाव आयोग ने कुछ निर्देश जारी किए, लेकिन इसे हम स्रोत नहीं कह सकते। आदर्श आचार संहिता मुख्यतः टी एन शेषन, जो भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे 1991 में, उनकी देन है। उससे पहले भी निर्देश होते थे, लेकिन व्यवस्थित तरीके से उसको आदर्श आचार संहिता का रूप देना टी एन शेषन का कार्य था। सवाल उठता है कि इतनी बड़ी पावर अगर चुनाव आयोग अपने पास ले रहा है तो इसका सोर्स क्या है, चुनाव आयोग ने क्या तर्क दिया? तो उद्भव में हम बताएंगे कि चुनाव आयोग ने जो ये पावर हस्तगत कर ली, इनहेरिट कर ली, इसके पीछे एक तर्क तो निकला आर्टिकल 324 से, 324। 324 में जब चुनाव आयोग के कार्यों और जिम्मेदारियों का वर्णन है तो उसमें है चुनाव करवाना, राष्ट्रपति के, उपराष्ट्रपति के, संसद के और राज्य विधानमंडल के, ये चार चुनाव करवाना जो सबसे बड़े चुनाव हैं भारत के। यहां तर्क दिया गया कि अगर संविधान चुनाव करवाने की जिम्मेदारी देता है तो इसमें अंतर्निहित है कि चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष होने चाहिए, केवल चुनाव नहीं होने चाहिए, चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष होने चाहिए।
और इसीलिए चुनाव आयोग ने दावा किया कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने के लिए जो भी शक्तियां जरूरी हैं चुनाव आयोग में वे स्वतः निहित हैं। को अमेरिका में भी ऐसे सिद्धांत प्रचलित है जिसको कहते हैं doctrine of eminent domain. America में इससे संबंधित सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ एमिनेंट डोमेन कहलाता है कि अगर मुझे संविधान कोई जिम्मेदारी देता है तो भले ही प्रत्यक्षता शक्ति नहीं देता है, लेकिन उसके लिए जो भी शक्ति जरूरी है अप्रत्यक्ष रूप से मैं उसका दावा कर सकता हूं। तो यह तर्क 324 से लिया कि इनहेरेंट डोमेन है, एमिनेंट डोमेन का सिद्धांत है। और दूसरा तर्क निकाला गया जन प्रतिनिधित्व अधिनियम, जो भारत में चुनाव से संबंधित सबसे प्रमुख कानून है। और जन प्रतिनिधित्व अधिनियम में साफ साफ लिखा गया है कि चुनाव से संबंधित नियम, उपनियम आदि बनाने का चुनाव आयोग को अधिकार होगा। तो हम बताएंगे कि इसके आलोक में दावा किया गया और ये इसका इवोल्यूशन है। तो इक्यानवे के बाद से विधिवत आदर्श आचार संहिता है। अब आते हैं कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के संबंध में चुनाव आयोग की भूमिका का परीक्षण करें, तो इसके बारे में बताएं थोड़ा सा। हम बताएंगे कि भारत का चुनाव आयोग अनेक प्रकार की भूमिका निभाता है और सब आपने पढ़ा ही है। सबसे प्रमुख भूमिका है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद और राज्य विधानमंडल। ध्यान रखना यही चार, ये चार चुनाव करवाना, मतदाता सूची तैयार करना, उसका नवीनीकरण करना, राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल और क्षेत्रीय दल, राष्ट्रीय दल और राज्य स्तरीय दल, नेशनल पार्टी, स्टेट पार्टी का दर्जा देना, किसी सांसद या राज्य विधानमंडल के सदस्य की अयोग्यता से संबंधित विवाद की जांच करना, परिसीमन आयोग की सहायता से चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन। तो ये सब शॉर्ट में दिखाएंगे और फिर दिखाएंगे कि अब इसकी भूमिका के तहत मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट भी आ गया है, आदर्श आचार संहिता। आदर्श आचार संहिता को परिभाषित करेंगे कि इसमें वे सारे निर्देश शामिल हैं जो चुनाव के दौरान स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए जरूरी हैं, जिनका पालन सरकार को भी करना पड़ेगा, जिसका कारण उम्मीदवार पालन उम्मीदवार को भी करना पड़ेगा, जिसका पालन प्रशासन को भी करना पड़ेगा, मतदाता को भी करना पड़ेगा, राजनीतिक दलों को भी, सभी को करना पड़ेगा। जैसे सरकार के लिए निर्देश होता है कि सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग ना करे, लोक लुभावन घोषणा ना करे। निर्देश यह भी होता है कि राजनीतिक दल धर्म और जाति के मुद्दे ना उठाएं चुनाव में। जनता के लिए भी निर्देश होते हैं कि चुनाव के निर्देशों का पालन करे, एक निश्चित सीमा से ज्यादा कैश लेकर ना चले।
तमाम निर्देश होते हैं। अभी हमने देखा पिछले कुछ चुनाव में कोविड से संबंधित निर्देश भी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में आए, शायद इन्हीं संदर्भों में प्रश्न आया। इसका मतलब कि वर्चुअल रैली ये भी आ गया मॉडल कोड में, आ, मास्क रखना, कोविड प्रोटोकॉल, वो सारे निर्देश यहां पर आ जाएंगे। तो हम दिखाएंगे यह है आदर्श आचार संहिता। आदर्श आचार संहिता कब से कब तक लागू रहती है, इसको लेकर देखो बड़े भ्रामक तथ्य प्रचलित हैं। कब से कब तक लागू रहती है, तो प्रामाणिक तौर पर जाने कि जिस दिन चुनाव की तिथि की घोषणा होगी, date of declaration of election, उसी दिन से आदर्श आचार संहिता लागू होगी। संवाददाता सम्मेलन में डेट डिक्लेयर होता है, तो जैसे ही चुनाव आयोग ने डेट डिक्लेयर किया, आदर्श आचार संहिता लागू हो गई। कब तक चलेगी? अंतिम चरण के मतदान की समाप्ति तक, अंतिम चरण के मतदान की समाप्ति तक। तो मान लो 5 मार्च को और 6 बजे आखिरी चरण का मतदान है, मतगणना की बात नहीं है, मतदान। तो जैसे ही 6 बजे मतदान कंप्लीट हुआ, घोषणा हुई कि मतदान खत्म हुआ, आदर्श आचार संहिता स्वतः हट गई। यह स्वतः अस्तित्व में आती है, स्वतः हटती है। अगर आचार संहिता का उल्लंघन किया जाए तो चुनाव आयोग चेतावनी दे सकता है, चुनाव प्रचार से रोक सकता है ऐसे नेताओं को, उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्द कर सकता है, एफआईआर आदि दर्ज कर सकता है। और हम बताएंगे कि आदर्श आचार संहिता स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने के लिए जरूरी है। तो ये चुनाव आयोग से संबंधित प्रश्न है। मैं समझता हूं कि प्रश्नों की श्रृंखला यहीं पर समाप्त हुई। तो आज हमने प्रश्नों को डिस्कस किया जो अभी 2022 में जनरल स्टडीज के पेपर 2 के मेंस में पूछे गए थे। इनमें से लगभग सभी प्रश्न, मैं कहता हूं जो भी आज मैंने बताया लगभग उसका 90% हिस्सा क्लास नोट्स में मौजूद है, ये सभी को पता है। जिनको पता नहीं है वो कहीं से लेकर वेरीफाई कर सकते हैं। तो ऐसे डिस्कशंस के साथ समय-समय पर मैं आता रहूंगा। तब तक सब लोग स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, प्रसन्न रहिए। Thank you. जय हिंद।